सुजानपुर डिग्री कॉलेस में बार्षिक समारों की दोरान चात्रा दिक्षा के साथ हुई छेठ चाड और बत्तमेजी मामले के बाद भाई के साथ मारपीट मामले में कारवाही ना होने पर चात्रा ने स्पी कारले पहुंच करने आए कि गुहार लगाई है वहीं स्पी हमीरपुर रमनकुमार मेना ने भी चात्रों को आशवास्चन दिया है कि मामले की निस्पक्सता से चांच करवाई जाएगी सुजानपुर कॉलेस की चात्रा दिक्षा कुमारीव उनके संबंधियों ने जिला पुलिस अधिक्षक रमन कुमार मीना के कारले में ग्यापन सौमकर रिपोर्टर दर्स करने की मांग की है युफ्ति गाम तलबाड तहसील संधोल की रहने वाली है प्रती दिन की तरह 23 मार्च को कॉलेस में गई तो कुछ लड़कों ने उसके साथ बच्तमिजी की चात्रों ने कॉलेस चुड़वाने की धंकिया देते हुए गालिक लोच किया जब उसके भाई ने इसका विरोध किय इनके विरूध पुलिस थाना सुजानपुर में रिपोर्ट दर्स करवाई गई है लेकिन उल्टा थाना पर भारी ने उन्हें धंकाया और चरित्तर पर सवाल खड़े किये चात्रा दिक्षा ने बताया कि वह चात्र संगधन से संबंद रखती है इसलिए उसे निशाना ब करदान की जाए एवं दोशियों पर कड़ी कारवाही की जाए उधर जिला पुलिस अधिक्षे क्रमन कुमार मीना ने इस बारे में बात करने पर उन्होंने बताया कि प्रतिधी मंडल की शिकायत के अधार पर पुलिस ने चानवीन शुरू कर दी है एसेच्चो सुजानपूर को चानवीन करके रिपोर्ट सौंपने को कहा गया है इसमें बिल्कुल पक्षपात रही करवाई आगे करें अगर ऐसे कोई गटना हुए तो इसकी जाच करेंगे इसके वारे में रिपोर्ट लूँगा एसेच्चो से देखते हैं कि अगर ऐसे कोई गटना हुए तो उसमें करवाई में की चलेगी